एक बार लड़ाई हो गई, उसके बाद में फिर धीरे धीरे आपके संबंध सुधरने लगते हैं चीन के साथ में, और फिर इंदिरा गांधी के टाइम पे वो चाइना स्टडी ग्रुप, वो पेट्रोल पॉइंट्स आइडेंटिफाई करते हैं। धीरे धीरे एक अपनी सिक्योरिटी को कैसे बूस्ट करना वन, और दूसरा चाइना को कैसे एंगेज करना है, उन दो फ्रंट्स पे काम शुरू होता है। जो उसकी जर्नी रही है अब तक के, जो हमने 2020 में बड़े अनफॉर्चुनेट इवेंट्स में कन्वर्ट होते हुए देखा, उससे पहले सब कुछ ही सही लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि ये वाकई वहाँ जा रहा है मामला जहाँ पे एशियन सेंचुरी होगी, ठीक है, नंबर वन चाइना होगा तो नंबर टू इंडिया होगा, हमारी थिंकिंग ये थी। या किस तरह व्यापार घाटा घटाया जाए, सौजन्य नेताओं के बीच में भी बढ़ रहा था। हम उस यात्रा के बारे में जानना चाहते हैं कि उसको, वो जो जर्नी रही है अब तक के, उसको आप कैसे देख रहे हैं?
देखो, सिक्सटी टू के बाद प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने काफ़ी कोशिशें की संबंध को ठीक करने के लिए, हालांकि वो नाकाम रहे, अलग-अलग रीजंस है और मैंने शायद एक किसी भी किताब में लिखा भी है कि क्यों नहीं हो पाया। तो राजीव गांधी प्रधानमंत्री जब बने, उन्होंने वो अपने माँ के ये ऑब्जेक्टिव को उठा के वो हाँ 1988 दिसंबर 1988 में उन्होंने चीन की यात्रा की और देंग शियाओपिंग से बात की और वहीं से नॉर्मल रिलेशंस जो हैं शुरू होते हैं।
आगे।
नॉर्मल रिलेशंस के एक, एक थ्री पिलर्स थे, ब्रॉडली स्पीकिंग तीन ऐसे पिलर्स थे जिसपे नए संबंध बनाने थे। पहला ये था कि सीमा विवाद को हल करने का एक ये प्री कंडीशन नहीं रहेगा कि पहले आप सीमा को हल, विवाद को हल कीजिए, उसके बाद हम बाकी संबंध बढ़ाएंगे। दोनों ने कहा कि सीमा विवाद को हल करना है, लेकिन साथ-साथ दूसरे संबंधों को भी बढ़ाना है।
चलने दो।
तो ये एक बहुत बड़ी, बहुत बड़ा बदलाव आया। दूसरा था कि दो, जब तक सीमा विवाद का कोई संतोषजनक समाधान ना निकले, दोनों पार्टीज ना फोर्स यूज करेंगे, ना फोर्स का थ्रेट करेंगे, और अमन और शांति बनाए रखने के लिए हम कुछ समझौता करेंगे हमारे बीच में। और उसकी वजह से जो दो मेजर अग्रीमेंट्स थे, 1993 border peace and tranquillity agreement और 1996 कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स अग्रीमेंट आया, जिससे बहुत वर्षों के लिए बाउंड्री पे या लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे शांति in general it was a peaceful situation.
hmm.
So ये दूसरा अंडरस्टैंडिंग था। और तीसरा अंडरस्टैंडिंग था कि क्योंकि हम दोनों विकसित देश हैं, हम दोनों आगे बढ़ना चाहते हैं, जनसंख्या में हम नंबर एक और दो हैं, अर्थव्यवस्था बड़ी है, मिलिट्री भी बड़ा है, हम एशिया में और दुनिया में हम एक दूसरा, एक अगर एक बढ़ेगा तो दूसरा उसकी रोकने की कोशिश नहीं करेगा, माने there is enough space for both to grow together. ये तीन बेसिक पिलर्स थे जिस पे दोनों साइड्स ने तय किया था कि हम आगे बढ़ेंगे। और ये एक तरह से कह जा कहलाता है राजीव गांधी देंग शियाओपिंग मोडस वाइवेंडी और Rajiv Gandhi Rajiv Gandhi Deng Xiaoping consensus. I mean ऐसे कोई लिखित में तो था नहीं, लेकिन एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग थी।
हम्म।
अब आप देखिए ये करीब 2005 के बाद इन तीनों इश्यूज पे चीन का क्या रवैया रहा है। पहला जो पिलर था कि सीमा विवाद को हम हल करेंगे लेकिन अन्य संबंधों को हम आगे बढ़ाएंगे, हमारी तरफ से पूरी कोशिश थी, बातचीत थी। जब वाजपेयी जी चीन गए थे, स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स का ग्रुप फॉर्म हुआ, लेकिन 2000 और 2005 में एक बहुत महत्वपूर्ण अग्रीमेंट साइन हुआ, the agreement on political parameters and guiding principles for solving the boundary issue.
हम्म।
In other words, कौन से प्रिंसिपल्स के ऊपर हम सॉल्व करें। उसके बाद क्या हुआ, चीन अरुणाचल प्रदेश को साउथ टिबेट बोलने लगा, स्टेपल्ड वीजाज आई अरुणाचल प्रदेश को, और by the way Jammu and Kashmir के सिटीजन्स को भी कुछ देर के लिए स्टेपल्ड वीजाज आई।
हम्म। इसी उसमें पूछा जा रहा है कि
विलेजेस के नाम अरुणाचल प्रदेश में विलेजेस के नाम थे, उसको चीन के नाम दे दिए।
हम्म। हम्म।
अब इस तरह तो एक तरह से जो समझौता था कि हम सीमा विवाद को आ, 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 को सुलझाने के लिए आगे बढ़ाएंगे, उसमें रिवर्सल आ गया। अ, एक, दूसरी बात जो पीस एंड ट्रैंक्विलिटी की बात है कि दोनों तरफ से थ्रेट ऑफ फोर्स नहीं होगा और यूज ऑफ फोर्स नहीं होगा, उसमें परिवर्तन आया। 2013 के बाद एक के बाद एक देपसांग, चूमर, डोकलाम, गलवान, वो जो समझौता था कि हम ठीक है हथियार यूज नहीं हुए हैं लेकिन वायलेंस तो था, और उन्होंने जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स बनाए गए थे कि दोनों पेट्रोल फेस टू फेस आमने सामने आए तो कैसे पीछे हटे, उन्होंने नहीं फॉलो किया, तो वो उस उस पिलर में प्रॉब्लम आ गया।
बिल्कुल। करेक्ट।
और तीसरा जो पिलर था कि हम दोनों एक दूसरे को रिस्पेक्ट देंगे और एक स्पेस बनाएंगे कि आप भी आगे बढ़िए हम भी आगे बढ़ेंगे। आप उसको देखिए वन टू थ्री डील उन्होंने अपोज किया। उसके बाद हमारे जो टेररिस्ट थे वन टू सिक्स सेवन कमेटी में मुंबई टेरर अटैक्स के जो पूरी दुनिया मानती है कि टेररिस्ट है, America, European Union, Japan, Singapore, EU designate नहीं किया।
हम्म। वो डेजिग्नेट नहीं होने दे रहे वो।
उसके बाद एनएसजी में हमें मेंबरशिप देना था, वो ब्लॉक करके रखा है। तो एक्चुअल एक्टिव एक्शन में वो जो उन्होंने कहा हम आपको स्पेस देंगे बढ़ने के लिए, वो उन्होंने डेमोन्स्ट्रेट नहीं किया। तो जो पिलर्स थे वो कंसेंसस या वो मोडस वाइवेंडी के, वो तो बिल्कुल वीक हो चुके थे, और जब गलवान हुआ तो गिर गए पिलर्स।
हम्म।
तो बेसिकली मैं समझता हूँ कि आ, अच्छा क्यों हुआ ये, ये तो गेस करने की बात है, लेकिन मैं समझता हूँ कि 2000 और 2015 के बीच में जो भारत और चीन के बीच में अंतर हुआ, उसकी वजह से वो सोचने लग गए कि अब भारत ऐसे कुछ नहीं कर पाएगा जो हम संभाल नहीं पाएंगे।
हम्म।
क्योंकि देखिए 2000 में, सन 2000 में उनका जीडीपी हमसे दो गुना बढ़ा था, हमारा हाफ अ ट्रिलियन डॉलर्स था, उनका वन ट्रिलियन यूएस डॉलर्स था। 2010 में ये डिफरेंस वन इज टू टू से वन इज टू फोर हो गया, हमारा 1.5 था, उनका 8 बिलियन हो गया। आज वन इज टू फाइव का डिफरेंस है, आज हमारा 4 ट्रिलियन है, वो 18 ट्रिलियन पहुंच गए हैं। तो इकोनॉमिक गैप बढ़ गया, मिलिटर, मिलिट्री गैप तो बढ़ ही गया, क्योंकि अगर ज़्यादा पैसा है तो आप ज़्यादा मिलिट्री स्ट्रेंथ ही बढ़ा सकते हैं, डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस उनकी बढ़ी, तो शायद वो सोचने लग गए कि अब भारत के बारे में आ, उनकी सेंसिटिविटीज़ को कोई मायना रखना कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो आई मीन मैं गेस कर रहा हूँ, मुझे पता नहीं अंदर की बात उनकी, लेकिन साफ बात यह है कि they departed from the understandings.
Sir जैसे हमने कहा कि जैसे नेहरू को हिस्टोरिक क्राइम्स के लिए इम्प्लिकेट किया ही जाता है, वो रोज़ मतलब इस चर्चा में तो फिर भी अच्छे से बात हो रही है, लेकिन Twitter पे हम देख रहे हैं कि क्या चल रहा है। तो उसी तरह से अब जो दूसरा पक्ष है उसने वाजपेयी साहब को पकड़ना चालू किया है कि अब अगर अरुणाचल साउथ तिब्बत है तो फिर वहाँ भी क्यों सिचुआन और सिंचुआन जो भी होगा उनका नाम हम क्यों लेंगे, हम भी उसको तिब्बत बोलो। तो उसके लिए वो अगर नेहरू का नाम आप ले रहे हैं तो फिर वहां से वो वाजपेयी लेके आते हैं कि आपने क्यों एक्नॉलेज किया, आपने क्यों वन China को आ, को मान्यता दे दी। क्या आज जो स्थिति है उस मामले में आप इस ये ये, ये तुलना और ये आकलन कि नहीं करना चाहिए था उससे सहमत हैं? प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी को नहीं करना चाहिए था?
क्या नहीं करना चाहिए?
वन China को मान लेना था।
नहीं, वन नहीं, ये प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी की पॉलिसी नहीं थी।
हम्म।
1954 में जब दोनों देशों ने trade and intercourse on the Tibet region of China पे हस्ताक्षर किया, उसमें तो साफ लिखा है कि the Tibet autonomous region is part of the People's Republic of China, तो वही बात खत्म हो गई।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आ, आ, हर सरकार, किसी भी भारतीय सरकार ने उस अग्रीमेंट से हटा नहीं है, लेकिन जो आज की सरकार है उन्होंने स्पष्ट कहा है कि हम वन China पॉलिसी के बारे में बात नहीं करेंगे जब तक चीन वन India पॉलिसी के बारे में बात नहीं करे, और ये बिल्कुल सही है। आ, हम क्यों एक तरफ कहें कि आपकी सॉवरेंटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी मानते हैं और दूसरी तरफ ये कहें, हाँ दूसरी तरफ ये कहें कि कश्मीर में भी आपका डिस्प्यूट है, अरुणाचल में भी आपका डिस्प्यूट है।
और आप रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं हमारी।
तो ये बिल्कुल सही पोजीशन लिया है सरकार ने। और ये भी एक, एक फैक्ट है कि मनमोहन सिंह गवर्नमेंट ने भी यही पोजीशन लिया था, लेकिन पब्लिकली आर्टिकुलेट नहीं किया। ये इस सरकार ने पब्लिकली एक तरह से एक नीति बना ली है और ये बिल्कुल सही नीति है। लेकिन ये कहना कि ये कि इसके पहले कुछ था और अब कुछ अलग है, ये ये ठीक, ये ये गलत है।
नहीं नहीं, ये हमारा सवाल नहीं है सर। एक्चुअली लोग क्या करते हैं, वो पक, वो किसी एक को पकड़ के उनका मत पहले से स्पष्ट है, वो आप हाँ हाँ
नहीं, वो तो राजनीतिक इशू है, मैं तो राजनीति पे पढ़ना ही नहीं चाहता हूँ।
हाँ।